उत्तर पूर्व का सबसे बड़ा राज्य असम इन दिनों भीषण बाढ़ की चपेट में है। सैलाब का सितम ऐसा कि सांसों की डोर टूट रही है। लोग बेघर हो गए हैं, जिंदगी ठहर गई है। कुदरत की शक्ल में बारिश तबाही मचा रही है। ब्रह्मपुत्र नदी खतरे के निशान से ऊपर बह रही है। डबरंग इलाकों में रहने वाले लोगों के घरों में पानी घुस गया है। नाव ही एकमात्र सहारा है। स्कूल कॉलेज सब ठप हो चुके हैं। सिलचर इलाके में हालात सबसे ज्यादा खराब हैं। मालव गांव और आसपास के इलाके पूरी तरह पानी में डूब गए हैं। लोगों की रोजमर्रा की जिंदगी नरक में तब्दील हो चुकी है।
सिलचर के मालव गांव इलाके में हम हैं, जहां पर तमाम ये बैम्बू की जो नाव हैं ये आप देख रहे हैं। इन नावों के अलावा यहाँ के लोगों के पास कोई साधन नहीं है। यहाँ पर लोग भूखों मर जाएं अगर ये बम्बू ना हो, बम्बू का की नाव ना हो, क्योंकि जो सरकारी सहायता है वो यहाँ पर शून्य है। यहाँ पर लोग चंदा इकट्ठा करके और इस तरीके की नावें बनाते हैं और अपना जो आय का साधन है उसको पूरा करने के लिए अपने अपने घरों से निकल के बाहर जाते हैं।
नौगांव जिले के बानीपुर गांव में पी डब्ल्यू डी विभाग की सरकारी बिल्डिंग जल समाधि ले चुकी है। न जाने कितने ही अहम दस्तावेज बह गए हैं। करीब सौ से ज्यादा लोग बेघर हैं, कई लापता हैं।
यहाँ पर इस समय हम पी डब्ल्यू डी का ऑफिस दिखा रहे हैं आपको। पूरा ऑफिस और पूरा प्रीमाइसेस डूबा हुआ है पानी में। बहुत सारी फाइलें लोग बता रहे हैं कि अंदर पानी में डूब चुकी हैं। ये office of the assistant executive engineer P W D लिखा हुआ है यहाँ पर। कालीबोर एंड बरहमपुर, पीछे रिहायशी बस्ती भी है, बहुत सारे लोग पीछे रहते हैं जो कि अब पूरी तरह से पानी में डूब चुका है उनका घर, तो अब सड़कों पर हैं। माताजी, भीतर कितने लोग रहते थे?
है पाँच सौ मन है, पाँच सौ मन था, सब चल गया, पानी में डूब गया तो सब पानी आ गया, सब चल गया।
नौगांव में ही ब्रह्मपुत्र नदी के तेज बहाव के चलते हाथीमुरा डैम का करीब सौ मीटर हिस्सा पानी में बह चुका है।
असम के नौगांव जिले के हाथीमुरा बंधे के पास हम हैं और यहाँ पर हाथीमुरा बंधा जो है वो आ, सामने जा रहा था आगे की बस्ती के लिए, लेकिन यहाँ से ब्रह्मपुत्र नदी के बहाव ने इसे पूरा काट दिया है। और आप देखिए कितना ज्यादा चौड़ा ये जगह है जहां पर जहां पूरा पूरा बंधा बह करके चला गया है ब्रह्मपुत्र नदी के अंदर। लोग सड़कों पर आ गए हैं और इस बंधे पर रहने को मजबूर हो गए हैं। करीब बीस गांव ऐसे हैं जो ब्रह्मपुत्र नदी के इस बहाव के कारण पूरी तरीके से पानी का शिकार हो गए हैं।
नदी का पानी बस्ती में घुस गया है। सैकड़ों लोग पिछले मंगलवार से सड़कों पर रात बिताने को मजबूर हैं। बारिश और बाढ़ से महामारी का खतरा बढ़ने लगा है।
बाढ़ से परेशान लोगों में बीमारियां बढ़ रही हैं और बीमारियों के लिए कुछ मदद पहुंची है। यहाँ पर हम यहाँ टेढ़ी बाकरी में हैं और ये एक वैन भर करके दवाएं आई हैं। किस तरीके की मुख्य दवा आप लोग लेकर के आए हैं?
यहाँ पे सड़ा का है जितना जेन्युइन जितना है, कोई जो डिजीज होता है, डायरिया डिसेंट्री होता है, फीवर होता है, हाँ, इस रकम के फंगल इन्फेक्शन होता है।
आप लोग बताइए क्या क्या बीमारियां यहाँ पर फैली हुई हैं?
हाँ, वैसे सर्दी बुखार यही यही ज़्यादा है और कोई बीमार नहीं है यहाँ।
इधर असम के मुख्यमंत्री हेमंता बिस्वा शर्मा भी लगातार बाढ़ प्रभावित इलाकों का दौरा कर रहे हैं, पीड़ितों से मिल रहे हैं। असम में बाढ़ से करीब चौबीस लाख लोग प्रभावित हैं। बाढ़ से जान गंवाने वालों की संख्या चौसठ हो गई है। बीते चौबीस घंटे में छह लोगों ने जान गंवाई है। राज्य भर में तीन हजार पाँच सौ पैंतीस गांवों के लगभग चौबीस लाख लोग बाढ़ से प्रभावित हैं, जिसमें पचास हजार से ज्यादा लोगों ने शेल्टर होम में शरण ली हुई है।